दहकती हुई आग पर चढ़ा दिया है पैन, तेरे बिना आए ना मुझको एक पल चैन। मोहब्बतों का मीठा मीठा कारोबार सिखाने जा रहा हूँ आज। घर में चॉकलेट बनाकर मुनाफा बख्श कारोबार कैसे कर सकते हैं? पैन में पानी डालकर इसमें एक और पतीली रख दें और डबल जैकेट बना लें। चॉकलेट के बड़े पीसेस को बड़ी बेरहमी से छोटे छोटे टुकड़ों में तकसीम कर दें। टोटे टोटे करने के बाद इस चॉकलेट को डाल दें डबल जैकेट बॉयलर में और नीचे वाला बर्तन छोटा हो तो इसको कर दें तब्दील। तो आ चुकी है तब्दीली, पैन की जगह चढ़ा दी है पतीली। चॉकलेट थोड़ी मेल्ट होने पर इसमें हस्ब ज़रूरत कुकिंग ऑयल शामिल करें ताकि चॉकलेट खाने में सॉफ्ट सॉफ्ट फील हो। चॉकलेट मेल्ट हो चुकी है, इसको भरेंगे फिलिंग गन में और मोल्ड्स को लाइन हाजिर करके एक एक में फिल करना शुरू कर देंगे। चॉकलेट कैंडी के साथ साथ कुछ मोल्ड्स चॉकलेट लॉलीपॉप के भी फिल कर लेते हैं ताकि टू इन वन हो जाए। हम तो अपना काम कर चुके हैं, चॉकलेट के सारे मोल्ड्स भर चुके हैं। इनको एक घंटा रूम टेम्परेचर यानी कि कमरे में ही किसी भी जगह पर रख के एक घंटे के लिए स्टे देंगे। और प्रो टिप ये है कि आप अगर शादीशुदा हैं तो पतीली में मौजूद गर्म पानी से चॉकलेट वाले सारे बर्तन धोकर वापस उनकी जगह पर रख दें। फिर न कहना कारोबार शुरू होने से पहले ही पौड़ा पै गया। चॉकलेट अच्छे से जम चुकी है, मोल्ड्स में से एक एक पीस निकाल लेंगे और ये हमारी ज़बरदस्त चॉकलेट सुर्खी पाउडर लगाकर तैयार हो चुकी है। और लॉलीपॉप को भी निकाल बाहर करेंगे। अब वक्त हुआ चाहता है इनको कपड़े पहनाने का। ये वाली एल्यूमिनियम रैप की शीट लेंगे, ये वाली एल्यूमिनियम रैप की शीट लेंगे, चॉकलेट के साइज़ के मुताबिक इसको काट लेंगे, एक एक चॉकलेट का पीस उठाएंगे और नहायत अदब एहतराम से एल्यूमिनियम के टुकड़ों में लपेट देंगे। ब्लू ब्लू रैपर और चमकीली तार से करेंगे लॉलीपॉप का श्रृंगार। लॉलीपॉप को नीली चादर उड़ाकर चमकती तार से बांधने के बाद ये सब कुछ ऐसा प्यारा सा नज़ारा पेश करेंगे। एक एक पीस को लाते हैं मैदान पर और अलग अलग सबका वज़न कर लेते हैं ताकि हमें पता चल सके कि कितना खर्चा इस एक पीस पे हुआ है, कितने में बेचना है, क्या प्रॉफिट रेशो होगी। एल्यूमिनियम फॉइल में लिपटी सारी चॉकलेट्स को शिफ्ट करेंगे बड़े डब्बे में। इस तरह का डब्बा आप अपने नाम से भी बनवा सकते हैं और बने बनाए डब्बे तो हमारे पास दस्तयाब होते ही हैं, या फिर इस तरह के स्टैंडिंग पाउच में भर कर भी बेच सकते हैं जिसकी ट्रांसपेरेंट विंडो से ये चॉकलेट्स बाहर का नज़ारा भी देख सकेंगे। इसकी खूबसूरती बढ़ाने के लिए अपना स्टिकर भी आप इस पर चिपका सकते हैं, ना भी चिपकाए तो पहले ही नज़ारे बहुत ज़बरदस्त हैं। चॉकलेट बन के पैक होकर तैयार हो चुकी है।
अब प्रॉफिट रेशो और कैलकुलेशन की तरफ ना बढ़े।
कैलकुलेशन करें तो कारोबार शुरू करने के लिए छः किलो चॉकलेट ले लें, पाँच सौ रुपये किलो के हिसाब से तीन हज़ार रुपये की चॉकलेट, चार अदद मोल्ड पाँच सौ रुपये फ़ी मोल्ड के हिसाब से दो हज़ार रुपये के, एक किलो रैपर बारह सौ रुपये का, ऑयल एक लीटर शुरू में ले लें पाँच सौ रुपये का। कुछ ब्रांड्स के इससे महंगे भी हैं और कुछ के इससे सस्ते भी हैं। खाली डब्बे वगैरह बने बनाए ले लें तो एक हज़ार रुपये के, अपने बनवा लें तो बीस हज़ार रुपये का एक हज़ार डब्बा ये बनेगा। ये आपके बजट पे डिपेंड करता है, आपके नाम से आपके डिज़ाइन से एक हज़ार डब्बा बनेगा बीस रुपये फ़ी डब्बे के हिसाब से। और ये वाला पाउच लेंगे तो ये तैंतीस रुपये का फ़ी पाउच पड़ेगा। ये आप पचास भी ले सकते हैं, सौ भी ले सकते हैं, जितना दिल चाहे ले सकते हैं। हम एक हज़ार रुपये तकरीबन इसकी मद में लगाते हैं, आप जो मर्ज़ी इनमें से ले लें। तो रिक्वायर्ड बजट है हमारा सेवेंटी सेवन हंड्रेड, सात हज़ार सात सौ रुपये में आपका ये कारोबार शुरू हो सकता है। और फ़ी चॉकलेट एवरेज दस ग्राम की है तो पाँच रुपये की हमें चॉकलेट पड़ी। चूँकि ऑयल भी पाँच सौ रुपये लीटर है और चॉकलेट भी पाँच सौ रुपये किलो है, इसलिए हम ऑयल के पैसे अलग से नहीं लगाएंगे। लेबल फ़ी चॉकलेट पचहत्तर पैसे का, तो एक चॉकलेट पाँच रुपये पचहत्तर पैसे की तैयार है। पचास पीसेस की पैकिंग बनाएं तो दो सौ सतासी रुपये पचास पैसे में हमें एक पैकिंग तैयार पड़ेगी। खाली डब्बा बीस रुपये का मिल जाएगा। गैस मजदूरी फ़ी डब्बा खर्च पाँच रुपये, तो तीन सौ बारह रुपये और पचास पैसे में आपका ये एक डब्बा बन के पैक होके तैयार है। ये रिटेल करेंगे हम दस रुपये में चॉकलेट, और हो रही है मार्केट में, तो पाँच सौ का ये रिटेल में डब्बा सेल होगा। होलसेल में हम इसको चार सौ दस रुपये का देंगे, नब्बे रुपये दुकानदार को बचेंगे, जबकि ninety seven point five rupees फ़ी पैकेट, सतानवे रुपये पचास पैसे, तकरीबन तकरीबन सौ रुपये, साढ़े सात रुपये मज़ीद हम छोटे मोटे ख़र्चों की मद में निकाल दें तो नब्बे रुपये फ़ी डब्बे के पीछे हमें चॉकलेट के प्रॉफिट मिल रहा है। तो ये एक छोटा सा कारोबारी आइडिया है जो आपके साथ शेयर किया है। I hope कि आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।